चांदी में ऑल टाइम हाई से करीब करीब तेरह हज़ार रुपये की गिरावट आई है।
छोटे सुनार भाई व निवेशक परेशान, लगातार सोने व चांदी के दामों में गिरावट का दौर जारी। पिछले 10 दिनों में सोना प्रति 10 ग्राम छह हजार रुपए से ज्यादा हुआ सस्ता, वहीं चांदी के दामों में आई तेरह हजार रुपए की भारी गिरावट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव की एक और नई वीडियो में। दोस्तों देखा जाए तो लगातार सोने व चांदी के दामों में गिरावट से जहां आम जनमानस के चेहरे पर भारी मुस्कान आई है, वहीं छोटे सुनार व निवेशक बहुत ज्यादा परेशान है। साथ ही देखा जाए तो ट्रेडर्स जो सोने व चांदी में शेयर मार्केट पर ट्रेडिंग करते हैं वो भी बहुत ज्यादा निराश हैं, क्योंकि लगातार सोने व चांदी के दामों में जोरदार गिरावट आ रही है। वहीं आगे सोने व चांदी के दामों में और ज्यादा गिरावट की उम्मीद बन रही है। ऐसे में यदि आप शादी विवाह के लिए सोने के गहने बनवाना चाहते हैं या फिर आप सोने व चांदी में निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि लगातार सोने व चांदी के दामों में जो गिरावट आ रही है, ऐसे में सोने व चांदी के जानकार बता रहे हैं दो हज़ार चौबीस में ये आखिरी मौका है। सोने व चांदी के गहने यदि आपको बनवाना है तो ये आपके लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है, क्योंकि जब से सराफा बाजार में ये खबर आई है कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति बने हैं और चुनाव जीते हैं, उसके बाद से आपको बता दें डॉलर इंडेक्स में मजबूती देखी जा रही है। डॉलर इंडेक्स एक साल के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है, जिसके चलते लगातार सोने व चांदी के दामों में गिरावट आ रही है। आइए जान लेते हैं आज भारतीय सराफा बाजार के अनुसार अठारह कैरेट, बाईस कैरेट और चौबीस कैरेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या हैं। साथ ही आपको बताएंगे आज एक किलो चांदी का ताजा भाव क्या है, वह जानेंगे आज एक तोला सोने का ताजा भाव क्या है। लेकिन उससे पहले रोजाना सोने व चांदी के ताजा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना। साथ ही आज का वीडियो ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि दोस्तों देखा जाए तो जहां इस समय छोटे सुनार भाई व निवेशक परेशान हैं, वहीं ये सोना व चांदी के गहने बनवाने वालों के लिए अच्छा समय है। इसलिए आप वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करें, ताकि जो गरीब परिवार है और उनके यहाँ शादी विवाह जैसे शुभ कार्य हैं, इसी समय सभी लोग सोने व चांदी के गहने बनवा ले। आगे सोने व चांदी के दाम बढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको बता दें कल शाम को अमेरिका ने एक बड़ा ऐलान किया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें अमेरिका के Fed Reserve chairman Jerome Powell ने कहा है कि अभी कुछ दिनों तक अब हम ब्याज दरों में कोई बड़ा बदलाव नहीं करेंगे, क्योंकि जो लगातार सोने व चांदी में गिरावट आ रही है, इसका प्रमुख कारण यह है कि निवेशकों को ऐसा लग रहा है कि अभी दिसंबर में फेड की मीटिंग होनी है और यदि अठारह दिसंबर को फेड ने फिर से ब्याज दरों में कटौती कर दी तो डॉलर और ऊपर जाएगा, सोने व चांदी के दाम और गिर सकते हैं। लेकिन इसी को क्लियर किया है और पावेल जी ने कहा है कि अभी जल्द अमेरिका ऐसा कोई प्लान नहीं कर रहा है कि वो ब्याज दरों में कटौती करेगा। जिसके बाद आपको बता दें अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में सोने व चांदी के दामों में हल्की गर्माहट देखने को मिली है। ऐसे में आइए जान लेते हैं आज भारतीय सराफा बाजार में चांदी के ताजा भाव क्या हैं। दोस्तों देखा जाए तो आज एक ग्राम चांदी का भाव सतासी रुपए दस पैसे है। आठ ग्राम चांदी का भाव छह सौ छियानबे रुपए बयासी पैसे है। दस ग्राम चांदी का भाव आठ सौ इकहत्तर रुपए तीन पैसे है और सौ ग्राम चांदी का भाव आठ हजार सात सौ दस रुपए तीन पैसे है। वहीं आज एक किलो चांदी का भाव सतासी हजार एक सौ तीन रुपए है। दोस्तों आपको बता दें दो हजार चौबीस में जब से सोना और चांदी महंगा हुआ है, चांदी के दाम पहली बार सतासी हजार एक सौ तीन रुपए प्रति किलो आ चुके हैं और ये आपके पास चांदी खरीदने का बहुत शानदार मौका है, क्योंकि पिछले 10 से 12 दिनों में चांदी के दामों में 10 से तेरह हजार रुपए तक की गिरावट आ चुकी है। देखा जाए तो दीपावली और धनतेरस के समय चांदी के दाम एक लाख रुपए को पार कर गए थे। ऐसे में आप स्वयं तुलना कर सकते हैं, आपको हमें बताने की कोई आवश्यकता नहीं है कि चांदी में कितनी भारी गिरावट आई है। और अब आप चांदी के पहल बिछिया वगैरह बनवा सकते हैं, क्योंकि यदि आज आप चांदी खरीदने भी जाएंगे तो आपको बता दें इंक्लूडिंग जीएसटी एक किलो चांदी का भाव आपको इक्यानबे से साढ़े इक्यानबे हजार रुपए पड़ेगा। वहीं देखा जाए तो सोने व चांदी के जानकारों का कहना है आने वाले दिनों में अभी सोने व चांदी के दामों में ऐसा नहीं है कि गिरावट नहीं आएगी, सोने व चांदी के दामों में और गिरावट आने की संभावना बन रही है, क्योंकि अभी अमेरिका के नए राष्ट्रपति यानी डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसा कोई एक्शन नहीं लिया है। इसके बावजूद भी लगातार डॉलर मजबूत हो रहा है और ट्रंप का यही वादा था अपने देश की जनता से कि हमारे आते ही हम डॉलर को मजबूत करेंगे। और जो रिपोर्ट आई है उसमें भी यही बताया गया है कि अमेरिका की आर्थिक स्थिति सबसे अच्छी है, जबकि देखा जाए तो चाइना की इस समय नीचे है, जिसके चलते डॉलर को और ज्यादा मजबूती मिल रही है। इसी कारण सोने व चांदी के दामों में गिरावट की आगे उम्मीद बन रही है। ऐसे में आप सभी क्या चाहते हैं, सोने व चांदी के दाम और कम होने चाहिए? यदि हाँ कम होने चाहिए तो कमेंट बॉक्स में अपने शहर का नाम लिखें, आप हमारा वीडियो कहां से देख रहे हैं। साथ ही आप ये भी लिखें कि सोने के दाम कितने कम होने चाहिए, ताकि एक दिहाड़ी पर मजदूर काम करने वाला भी सोने व चांदी के गहने बेटी के शादी के लिए बनवा सके। तो आप सभी की राय बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होती है, इसलिए आप सभी कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें। अब आइए जान लेते हैं आज अट्ठारह के रेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। दोस्तों देखा जाए तो आज अट्ठारह के रेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव उनसठ सौ तिहत्तर रुपए है और दस ग्राम सोने का भाव उनसठ हजार सात सौ तीस रुपए है। एक बार फिर से हम आपको बताना चाहेंगे, जब से सोने व चांदी के दामों ने इतिहास रचना शुरू किया है, देखा जाए तो अट्ठारह कैरेट के भाव भी सड़सठ हजार रुपए प्रति तोला पहुंच गए थे, लेकिन अब इसमें लगातार गिरावट आई है और आज एक तोला सोने का भाव अट्ठारह कैरेट के हिसाब से उनसठ हजार सात सौ तीस रुपए है, जो कि जानकारों का कहना है काफी दिनों के बाद सोने के दाम इतने नीचे आए हैं। हालांकि हम आपको बताते चले ये भाव विदाउट जीएसटी है। इस भाव के ऊपर तीन प्रतिशत जीएसटी प्लस जब आप सोने के गहने बनवाते हैं तो उस पर मेकिंग चार्ज अलग से लगता है, दो तीन हजार रूपए का आपको अंतर देखने को मिलेगा। अब आइए जान लेते हैं आज बाईस कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। जैसे आप लोग सोने व चांदी के दामों में गिरावट देखकर खुश होते हैं, वैसे जब हमारे वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हैं तो हमें भी बहुत ज्यादा खुशी मिलती है, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर करें। अब आइए जान लेते हैं आज 22 कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव इकहत्तर सौ सत्तानबे रुपए है। आठ ग्राम सोने का भाव सत्तावन हजार पाँच सौ छिहत्तर रुपए है। दस ग्राम सोने का भाव इकहत्तर हजार नौ सौ सत्तर रुपए है और सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख उन्नीस हजार सात सौ रुपए है। दोस्तों, यदि आप भी शादी विवाह के लिए सोना खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो यकीन मानिए अब आप बिल्कुल समय न गंवाएं और जल्द से जल्द सोने के गहने बनवा लें, क्योंकि पिछले 10 से 12 दिनों के अंदर 10 ग्राम सोने में 6000 रुपए की बड़ी गिरावट आई है। आपको बता दें ऑल टाइम हाई रेट से सोना 6000 रुपए प्रति तोला सस्ता चल रहा है। वहीं देखा जाए तो आज 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव तिहत्तर सौ चौहत्तर रुपए है। आठ ग्राम सोने का भाव अट्ठावन हजार एक सौ बावन रुपए है। दस ग्राम सोने का भाव तिहत्तर हजार सात सौ दस रुपए है। सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख सैंतीस हजार चार सौ रुपए है।